अगर आप जानना चाहते हैं कि सर्जन बनने के लिए क्या करें, सर्जन कैसे बनते हैं, तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। सभी चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे तरीके से और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूं कि सर्जन बनने के लिए क्या करना पड़ता है, ट्वेल्थ के बाद क्या करना होता है और उसके बाद कौन सा कोर्स करना होता है और उसके बाद क्या करना होता है। अगर आप इन चीज़ों के बारे में डिटेल से राइट इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से ज़रूर देखिए। इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएंगी। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सर्जन के बारे में, फिर बात करते हैं कि सर्जन बनने के लिए क्या करें, क्या करना पड़ता है। सर्जन डॉक्टर हैं जो सर्जरी में विशेषज्ञता रखते हैं। सर्जन रोगियों की स्थितियों का आकलन करेंगे और सर्जरी की आवश्यकता का मूल्यांकन करेंगे। यदि किसी विशेष बीमारी को ठीक करने के लिए दिया गया सभी उपचार और चिकित्सा विफल हो जाती है तो रोगी को बचाने के लिए उपलब्ध अंतिम विकल्प सर्जरी है। जैसा कि यह एक बहुत ही जिम्मेदार काम है, सर्जनों को अपने पेशे के प्रति बहुत ईमानदार होना चाहिए। ठीक है, देखिए जो सर्जन है वो भी एक प्रकार के डॉक्टर हैं जो सर्जरी में विशेषज्ञता रखते हैं, यानी कि स्पेशलाइजेशन रखते हैं। कौन? सर्जन। ठीक है, सर्जरी में स्पेशलिस्ट होते हैं। सर्जन क्या करते हैं, जब उनके पास कोई पेशेंट आता है सबसे पहले उसकी जांच करते हैं, उसका मूल्यांकन करते हैं कि उस रोगी को सर्जरी की सख्त ज़रूरत है या फिर नहीं। ठीक है, यदि वो रोगी मेडिसिन के द्वारा ठीक हो जाता है, जो अदर ट्रीटमेंट होते हैं उससे ठीक हो जाता है, तब उसकी सर्जरी नहीं की जाती है। लेकिन अगर कोई जो पेशेंट है, जो रोगी है, वो ट्रीटमेंट के द्वारा जो अदर ट्रीटमेंट होते हैं या फिर जो मेडिसिन होती है उससे ठीक नहीं होता है, तब हमारे पास एक लास्ट ऑप्शन होता है, अंतिम विकल्प होता है सर्जरी। ठीक है, फिर उसे सर्जन सर्जरी के द्वारा ठीक करते हैं, उस बीमारी को बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं। ठीक है, यानी कि उस रोगी को स्वस्थ कर देते हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि सर्जन बनने के लिए क्या करना पड़ता है, क्या जर्नी होती है। चलिए, सर्जन बनने की इच्छा रखने वाले उम्मीदवारों को मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा मान्यता प्राप्त किसी भी विश्वविद्यालय से एम बी बी एस की डिग्री प्राप्त करनी चाहिए। तब उन्हें किसी भी स्वास्थ्य देखभाल संगठन में सर्जन के रूप में अभ्यास करने के लिए जनरल सर्जरी में एम एस की डिग्री प्राप्त करनी चाहिए। वे उसके बाद सर्जरी में कोई विशेषज्ञता यानी कि स्पेशलाइजेशन प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए उन्हें मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया यानी कि एम सी आई द्वारा अनुमोदित किसी संस्थान से एम सी एच की डिग्री प्राप्त करनी चाहिए। किसी भी क्षेत्र में विशेष सर्जन मेडिकल क्षेत्र में अधिक वेतन और प्रतिष्ठा प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि सर्जरी में कौन कौन से स्पेशलाइजेशंस अवेलेबल हैं, कौन कौन से जो विशेषज्ञता रखने वाले कोर्स हैं वो उपलब्ध हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं।
कार्डियोथोरेसिक सर्जरी में M C H, gastro intestinal surgery में M C H, neurosurgery में एम सी एच, ऑन्कोलॉजी में एम सी एच, बाल चिकित्सा सर्जरी में एम सी एच। ठीक है, इसके अलावा और भी हैं, प्लास्टिक सर्जरी में M C H, surgical gastroenterology में M C H, surgical oncology में एम सी एच, थोरेसिक और कार्डियोवास्कुलर सर्जरी में M C H, thoracic surgery में एम सी एच, यूरोलॉजी में एम सी एच। ठीक है, तो ये हैं स्पेशलाइजेशन कोर्सेज। ठीक है, तो हमने सभी इन चीज़ों के बारे में बात की। अब हम बात करते हैं कि ट्वेल्थ के बाद आपको क्या करना चाहिए सर्जन बनने के लिए। ठीक है, पूरी जर्नी क्या होती है स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे, बस ध्यान से देखते रहिए। चलिए, तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा सर्जन बनने के लिए, सबसे पहले आपको ten plus two education complete करनी होगी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के साथ, यानी कि पी सी बी के साथ। ठीक है, ट्वेल्थ आप अच्छे तरीके से कंप्लीट कीजिए, अच्छे मार्क्स के साथ कंप्लीट कीजिए और उसके बाद आप नीट एग्जाम क्लियर कीजिए। नीट एग्जाम के द्वारा आपको एम बी बी एस में एडमिशन मिल जाएगा। एम बी बी एस कोर्स अच्छे तरीके से कंप्लीट कीजिए। उसके बाद आप आपको एम एस कोर्स करना होगा, यानी कि मास्टर ऑफ साइंस करना होगा। एम एस जो है ये आप जनरल सर्जरी में कर सकते हैं। ठीक है, तो एम एस आपको जनरल सर्जरी में कंप्लीट करना होगा। एम एस की डिग्री प्राप्त करने के बाद आपको स्पेशलाइजेशन करना होगा, किसमें, जिसमें आप जाना चाहते हैं, यानी कि जिस फील्ड में आप सर्जन बनना चाहते हैं। ठीक है, तो एम एस करने के बाद आपको क्या करना है, स्पेशलाइजेशन करना है। स्पेशलाइजेशन आप किस फील्ड में करेंगे, जिस फील्ड के आप सर्जन बनना चाहते हैं। ठीक है, तो उसमें आप स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं और उसके बाद आपको सर्जन का जॉब मिल सकता है, किसी हॉस्पिटल में वर्क कर सकते हैं या फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जर्नी होगी आपकी। देखिए, आप एम बी बी एस कोर्स जिस कॉलेज से कर रहे हैं, जिस भी मेडिकल कॉलेज से कर रहे हैं, आपको ध्यान रखना है कि वो एम सी आई से रजिस्टर्ड हो, यानी कि मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से पंजीकृत हो। ठीक है, एम एस भी आप जिस कॉलेज से कर रहे हैं वो भी एम सी आई से रजिस्टर्ड हो, इस चीज़ का ध्यान रखें। ठीक है, तो इस तरीके से आप एक सर्जन बन सकते हैं। अगर आप अच्छे तरीके से पढ़ाई करते हैं, मेहनत करते हैं और धैर्य रखते हैं, यानी कि पेशेंस रखते हैं, तो आप सर्जन ज़रूर बन सकेंगे। हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप मेहनत कीजिए, आप सर्जन ज़रूर बन पाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, चीज़ें समझ में आती हैं, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करने की जिम्मेदारी आपकी है। शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल राइट इन्फो क्लब को, जहां पर आपको मिलती है राइट इन्फॉर्मेशन। इस इन्फॉर्मेशन यानी कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को इसका लाभ मिल सके। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।